हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with आकांक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। मध्य प्रदेश डेली करंट अफेयर्स में आज हम 17 फरवरी 2024 का करंट करने वाले हैं। बहुत ही शानदार प्रश्न है आज के। आज का एक प्रश्न ऐसा है जो एग्जाम में आना ही आना है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। साथ में मध्य प्रदेश के हलवा नहीं, मैंने इस बार आज जो है मध्य प्रदेश के स्पेशल नहीं लिए हैं, हिस्ट्री के स्पेशल लिए हैं, क्योंकि जो आने वाले एग्जाम हैं उनमें ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो उसी का ही आपके लिए क्वेश्चन रहेगा जिसका जवाब आपको मुझे कमेंट में देना है और उसी का ही, उसी के ही हलवा प्रश्न करवाए हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, देश का पहला पीएम जनमन आवास कहाँ बनेगा? मंडला, शिवपुरी, ग्वालियर, भिंड। कहाँ बन, बन चुका है मतलब अभी तो कहाँ पे बन गया है? ये बना है शिवपुरी। शिवपुरी का एक गांव है जहाँ पर एक भागीरथ नाम के व्यक्ति हैं, उन्होंने ये मकान तैयार किया है सरकार की सहायता से। सरकार की जो पीएम जनमन आवास योजना थी उसके तहत ये जो आवास है वो तैयार हुआ है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देश का पहला, भारत का पहला पीएम जनमन आवास या प्रधानमंत्री जनमन आवास कहाँ बना है? शिवपुरी में बना है। इसके बारे में पढ़ लेते हैं। प्रधानमंत्री जनमन आवास योजना का प्रारंभ कब किया था? 15 नवंबर 2023 को किया गया। इस योजना के अंतर्गत मोदी जी ने 1 लाख से अधिक आवास स्वीकृत किए थे। कितने? 1 लाख से अधिक आवास मोदी जी ने स्वीकृत किए थे इस योजना के तहत। कितने किए थे? 1 लाख से अधिक आवास मोदी जी ने स्वीकृत किए थे। इसके बारे में पढ़ते हैं। और शिवपुरी जनपद के कलोधरा पंचायत में, कहाँ पर? शिवपुरी जनपद के कलोधरा पंचायत में सहरिया भागचंद आदिवासी ने पहले आवास का निर्माण कर शिवपुरी का नाम रोशन किया है। तो शिवपुरी जिले में ये बना है, पह, पहला पीएम जनमन आवास योजना के अंतर्गत पहला आवास बना है। इसको, इसमें 2 लाख रुपए की राशि सरकार द्वारा दी गई थी। इसमें से कुछ राशि मनरेगा के तहत दी गई थी, कुछ डायरेक्ट राज्य सरकार की तरफ से दी गई थी। इस प्रकार से उनको 2 लाख समथिंग कुछ रुपए मिले थे। तो ये कहाँ पर है? शिवपुरी की कलोधरा पंचायत में। किसका घर है? ये भागचंद का है। ये कौन सी जाति के हैं? ये आदिवासी जाति के हैं। फ्रेंड्स, ये मेरे एमपीपीएससी प्रीलिम्स के नोट्स हैं, तैयार हो चुके हैं, आप इनकी बुकिंग कर सकते हैं। ये ऊपर नंबर दिया हुआ है। बहुत ही शानदार ये बुकलेट हैं, बहुत ही इजी लैंग्वेज में नए सिलेबस के ये नोट्स हैं। नया सिलेबस पूरे एक जगह पे आपको उपलब्ध हो रहा है। हर टॉपिक जो नया सिलेबस में जुड़ा हुआ है वो कंप्लीट है। जैसे कि यूनिट 1 के जो पूरे भारतवर्ष का टॉपिक है वो कंप्लीट है। यूनिट 3 में जो नए नए टॉपिक जुड़े हैं सब कुछ सिलेबस के अकॉर्डिंग क्रमबद्ध इनको बुकलेट को तब बनाया गया है। जिस तरह से सिलेबस में टॉपिक दिए गए हैं उसी के अकॉर्डिंग इनको तैयार किया गया है। करंट अफेयर्स की बुकलेट भी साथ में मिलेगी। ये टोटल 10 बुकलेट आपको मिलेंगी। टोटल 10 यूनिट है तो 10 बुकलेट मिलेंगी। साथ में एक व्हाट्सएप का ग्रुप भी इसमें आपको मिलेगा। उस व्हाट्सएप में ग्रुप में हम आपकी तैयारी करवाएंगे, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन देंगे, महत्वपूर्ण करंट अपडेट देंगे। मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर्स की जो वीडियो आती है उसकी पीडीएफ भी आपको उपलब्ध करवाई जाएगी। वो ग्रुप केवल उन्हीं को मिलता है जो हमारे नोट्स लेते हैं। तो अगर आप हमारे ये नोट्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। हस्त लिखित मानचित्र, सारणी, पैराग्राफ, बुलेट फॉर्म और फ्लो चार्ट का उपयोग करते हुए ये नोट्स हैं।
ये मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स की जनवरी 2024 की ई बुक है। हर दिन के करंट अफेयर्स वस्तुनिष्ठ रूप में है। इसको ऐसे ही तैयार किया है कि हर दिन का आपको इसमें करंट मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस जिले को पवित्र नगरी बनाया जाएगा? विदिशा, उज्जैन, नर्मदापुरम, खंडवा। देखो उज्जैन तो ऑलरेडी ही पवित्र नगरी है, यहाँ पर बोल रहे हैं बनाया जाएगा, तो नर्मदापुरम जिले को पवित्र नगरी बनाया जाएगा। आज ही मोहन यादव जो हमारे मुख्यमंत्री हैं उन्होंने ये घोषणा की है। पढ़ लेते हैं क्या क्या घोषणा की है, ये तो याद रखिएगा। पवित्र नगरी नर्मदापुरम को बनाया जाएगा। तो मुख्यमंत्री यादव ने नर्मदापुरम जिले में सेठानी घाट पर, ये भी याद रखना सेठानी घाट किस नदी पर है? सेठानी घाट नर्मदा नदी पर है, नर्मदापुरम में। तो सेठानी घाट पर माँ नर्मदा जयंती महोत्सव को आयोजित किया था। तो ये भी याद रखिएगा कि माँ नर्मदा जयंती महोत्सव कहाँ पे हुआ था? नर्मदापुरम में हुआ था। तो नर्मदापुरम गौरव दिवस में सहभागिता कर एक सौ इक्यानवे दशमलव चौंतीस करोड़ रुपए के बत्तीस विकास कार्यों का लोकार्पण किया और माँ नर्मदा की आरती करी। और उन्होंने बोला कि नर्मदापुरम को पवित्र नगरी बनाया जाएगा, इसलिए उन्होंने शराब के जो शराब मांस बिक्री जहाँ भी हो रही थी तो उन पर भी रोक लगा दी गई है। अगला क्वेश्चन है देश का, मैं बोल रही थी ना सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आज एक, तो वो एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यही यही है जो आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। देश का नवा वेस्ट टू एनर्जी प्लांट का शुभारंभ कहाँ पर हुआ? रीवा, सतना, मंडला या सोहागपुर। ये देश का नवा मतलब भारत का ये नवा है जो हमारे मध्य प्रदेश में बन रहा है। बेस्ट मतलब जो वेस्टेज रहते हैं उससे एनर्जी, उससे ऊर्जा उत्पन्न करने वाला प्लांट, तो वो कहाँ पे बन रहा है? रीवा, मंडला, सतना या सुहागपुर। तो ये बन रहा है रीवा में। रीवा में ही सबसे बड़ा सोलर पार्क भी बना है, 750 मेगावाट की सौर परियोजना रीवा में है। और रीवा में ही बेस्ट टू एनर्जी प्लांट का शुभारंभ भी हुआ है। कहाँ पर? रीवा में। इससे बात कर लेते हैं इसके बारे में। इसका जो शुभारंभ किया है जो हमारे मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री हैं राजेंद्र शुक्ल, उन्होंने ये इसका शुभारंभ किया है। रीवा में अब कचरे से भी बिजली बनेगी, ये उप मुख्यमंत्री ने बोला है। वेस्ट टू एनर्जी प्लांट का किया शुभारंभ। छः मेगावाट बिजली का उत्पादन होगा। जो कचरे से जो उत्पादन होगा वो कितने मेगावाट बिजली का होगा? छः मेगावाट होगा। और रीवा में अब कोयला, पानी, सोलर के बाद कचरे से भी बिजली बनाई जाएगी। पहले कोलर से कोयले से बनाई जाती थी, पानी से भी बनाई जाती थी और सोलर से भी बनाई जाती है, लेकिन अब इसके साथ साथ कचरे से भी बिजली बनाई जाएगी। कहाँ पर? रीवा में। उप मुख्यमंत्री ने रीवा के ग्राम पहाड़िया में एकीकृत ठोस अपशिष्ट प्रबंधन योजना के तहत एक सौ अट्ठावन करोड़ सड़सठ लाख रुपए की लागत के बेस्ट टू एनर्जी प्लांट का शुभारंभ किया। उल्लेखनीय है कि बेस्ट टू एनर्जी प्लांट की जो क्षमता है 350 टन प्रति दिवस है। मतलब ये जो आ, कितना कचरा इसमें चाहिए पड़ेगा प्रतिदिन? 350 टन।
और छः मेगावाट की बिजली ये रोज पैदा करेगा और ये अत्याधुनिक प्लांट देश का नवा प्लांट रहेगा। कौन सा है? नवा, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है। तो यारीवा के बहुत सारे क्वेश्चन जो बनते हैं सोलर योजना परियोजना पर, इसमें सब सबसे ज़्यादा ये और जो सोलर परियोजना है रीवा की, उससे मेट्रो पे भी बिजली प्रदान की जाती है दिल्ली की मेट्रो में। और अब रीवा में बेस्ट टू एनर्जी प्लांट भी बन रहा है, देश का नवा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन पढ़ने से पहले अगर नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में शेयर भी कीजिएगा। लास्ट में एक क्वेश्चन आपके लिए रहता है, उसका जवाब भी कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य में नर्मदा जीवाश्म संग्रहालय स्थापित किया जा रहा है? राला मंडल, नौरादेही, दुर्गावती या चंबल अभ्यारण्य? मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य में नर्मदा जीवाश्म संग्रहालय बन रहा है? तो ये बन रहा है राला मंडल अभ्यारण्य। राला मंडल अभ्यारण्य कहाँ पर है? राला मंडल अभ्यारण्य है इंदौर में और ये प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य है। मध्य प्रदेश का सबसे पहला, सबसे बड़ा नौरादेही था, जिसे जिसमें अभी रानी दुर्गावती अभ्यारण्य को मिला के दोनों एक ही अभ्यारण्य कर दिया, जो प्रदेश का सबसे बड़ा है। और सबसे छोटा राला मंडल है, ये इंदौर में है और यहीं पर ही जीवाश्म संग्रहालय स्थापित किया जाएगा। राला मंडल अभ्यारण्य की स्थापना की बात की जाए तो उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य और राला राला मंडल अभ्यारण्य किस नेशनल हाईवे पर है? तो ये जो राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच बावन पर स्थित है ये आपका राला मंडल अभ्यारण्य। और देश का पहला लोमड़ी संरक्षण केंद्र भी राला मंडल अभ्यारण्य में है और इसका क्षेत्रफल दो दशमलव तीन चार वर्ग किलोमीटर है राला मंडल का। तो ये सभी फैक्ट याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की, उस इसके अनुसार पूरे भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर जैविक कृषि किस प्रदेश के द्वारा की जाती है? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, हरियाणा, गुजरात। तो केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने जो ये रिपोर्ट पेश की थी ये राज्यसभा में की थी और वहाँ से ये डाटा सामने आया है कि सबसे ज़्यादा जैविक खेती होती है वो मध्य प्रदेश में होती है। भारत में अगर कुल जैविक खेती की बात की जाए तो भारत में चौंसठ लाख हेक्टेयर भूमि पर जैविक कृषि की जाती है। कितनी? चौंसठ लाख हेक्टेयर भूमि पर, और जिसमें सर्वाधिक पंद्रह लाख बानवे हज़ार हेक्टेयर पर मध्य प्रदेश की होती है। भारत में चौंसठ लाख और मध्य प्रदेश में पंद्रह लाख। दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र आता है जिसमें तेरह लाख हेक्टेयर पर सिंचाई की जाती है और तीसरे स्थान पर गुजरात आता है जिसमें नौ लाख कुछ है, कुछ होता है पॉइंट में था, तो नौ लाख हेक्टेयर पर जैविक कृषि की जाती है। तो पहले नंबर पे कौन आ जाएगा? मध्य प्रदेश, दूसरे पे महाराष्ट्र और तीसरे पे गुजरात आ जाएगा। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा जैविक खेती, जैविक खेती की शुरुआत कब हुई थी? दो हज़ार एक में हुई थी जैविक खेती की शुरुआत। और पहले भारत की पहली जैविक खेती की इकाई कहाँ है? इंदौर में है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। अब हम चलते चलते हर हुआ प्रश्न देखते हैं। हमारी सीरीज़ के अड़तालीसवां भाग है ये। लास्ट में आपके लिए क्वेश्चन भी रहेगा जो आपको हमें कमेंट बॉक्स में देना है। पहला क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? 1526 में हुआ था। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, जिसमें बाबर की जीत हुई थी। खानवा का युद्ध कब हुआ था? खानवा का युद्ध 1527 में हुआ था। खानवा का युद्ध कब हुआ? 1527 में। 1605 में अकबर को सिकंदरा के मकबरे में दफनाया। सोलह से पाँच में अकबर को कहाँ दफनाया था? सिकंदरा के मकबरे में दफनाया था। ये कहाँ पर है? ये आगरा में है। अकबर का जन्म कब हुआ था? अकबर का जन्म 1542 में हुआ था। अकबर का जन्म कब हुआ? 1542 में। चौसा का युद्ध कब हुआ था? तो चौसा का युद्ध पंद्रह में हुआ था। कब हुआ? पंद्रह में। कन्नौज का युद्ध कब हुआ था? कन्नौज का युद्ध 1540 में हुआ था। औरंगजेब का जन्म उज्जैन के पास गो दोहद नामक गांव में हुआ था। याद रखिएगा, ये हमारे मध्य प्रदेश में है तो इसलिए इम्पोर्टेंट है। पुरंदर की संधि कब हुई थी? 1605 में पैंसठ में हुई थी। शिवाजी और राजा जयसिंह के बीच हुई थी। पुरंदर की संधि कब हुई थी? 1665 में। अब ये आज के लिए आपका प्रश्न है जो आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। सभी लोग कमेंट दीजिएगा, नहीं आए तो गूगल कीजिएगा, आए तो दीजिएगा, और गूगल में भी नहीं मिले तो जो आपको लगे आंसर वह दीजिएगा। होम रूल लीग की स्थापना कब हुई थी? 1918, 1917, 1916 या 1927? होम रूल लीग जिसकी स्थापना एनी बेसेंट ने की थी, आपको ये बताना है कि इसकी स्थापना कब हुई थी। सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट जरूर करके बताइएगा। Okay friends, thank you.